हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो को हम बताने वाले हैं प्रश्नावली 1.3 को। तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले इसका क्वेश्चन एक नोट में सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। ये क्वेश्चन को हम सिद्ध करना है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है यहाँ पे रूट फाइव, इसी को कह रहा है सिद्ध करने के लिए कि अपरिमेय संख्या है या नहीं। अपरिमेय संख्या इसको कह रहा है प्रूव करने। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लिखेंगे कि माना कि माना कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। माना कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है जहां p और q पूर्णांक है, जहां p और q पूर्णांक है तथा q इक्वल नोट जीरो हो। ये हो गया। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे रूट फाइव बराबर p बाय क्यू, ये तो लिख दिए। अब लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर जब दोनों तरफ वर्ग करेंगे रूट फाइव पर स्क्वायर हो जाएगा और इस साइड में पी बाय क्यू पर स्क्वायर, इस तरह से हो जाएगा। तो हम जब इस पर स्क्वायर करेंगे, इसी ये जो स्क्वायर है और ये जो रूट है, ये स्क्वायर के कारण ये रूट हट जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा फाइव बराबर पी स्क्वायर बटे में हो जाएगा क्यू स्क्वायर। नहीं कुछ हो तो नीचे हम यहाँ पे हो जाएगा एक, यहाँ पे नहीं है कुछ तो यहाँ पे नीचे हम एक दे सकते हैं, और कोना कोनी अगर करते हैं गुना तो ये हो जाएगा पी स्क्वायर बराबर फाइव क्यू स्क्वायर। इसको हम कहेंगे समीकरण एक। ये हो गया समीकरण एक। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे पी, यहाँ पर जो है पी स्क्वायर कॉमा पाँच से विभाज्य है, विभाज्य है, इसलिए यहाँ पे लिखेंगे चूंकि, और यहाँ पे इसलिए पी भी, पी भी पाँच से विभाज्य होगा, पी भी पाँच से विभाज्य होगा। ये यहाँ पे कर दिए पी भी पाँच से विभाज्य होगा। तब आगे हमें करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे माना कि, माना कि कि P बराबर फाइव एम, यहाँ पर हम मान लिए P बराबर फाइव एम। तब हमको करना क्या है, जब यहाँ पे P बराबर हम फाइव एम माने हैं तो दोनों तरफ वर्ग करेंगे, तो दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, जब दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो ये p बराबर है फाइव एम, तो वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा इस पर अगर स्क्वायर और इस पर भी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा पी स्क्वायर बराबर पचे पच्चीस एम स्क्वायर। अब हम जानते हैं कि यहाँ पे पी स्क्वायर बराबर दिया है फाइव क्यू स्क्वायर। आप यहाँ पे देख ही रहे होंगे कि पी स्क्वायर बराबर दिया है यहाँ पे फाइव क्यू स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है पी स्क्वायर बराबर यहाँ पे पी स्क्वायर बराबर है फाइव क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से हम समीकरण एक से यहाँ पे हम पुट कर सकते हैं, लिखेंगे समीकरण एक का मान रखने पर, समीकरण एक का मान रखने पर जब समीकरण एक का मान हम यहाँ पर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर बराबर है पच्चीस एम स्क्वायर। तो यहाँ पे पी जो स्क्वायर है यहाँ पर भी पी स्क्वायर बराबर फाइव क्यू स्क्वायर है, तो यहाँ से हम लिख देंगे फाइव क्यू स्क्वायर बराबर पच्चीस एम स्क्वायर। तो ये हो जाएगा यहाँ पे क्यू स्क्वायर बराबर पच्चीस बट्टे में हो जाएगा पाँच का, कि ये इन्हें गुना में है तो इधर आएगा तो भाग में ये कट जाएगा तो हो जाएगा पच्चीस पच्चीस, ये हो गया एम स्क्वायर। यहाँ पे क्या हुआ क्यू स्क्वायर, यहाँ पे लिखेंगे क्यू स्क्वायर बराबर फाइव एम स्क्वायर। अब हम इसमें क्या कह सकते हैं, जो क्यू स्क्वायर है वह पाँच से विभाज्य है, इसलिए क्यू भी पाँच से विभाजित होगा। इसको हम समीकरण तीन मान लेंगे, ये जो है इसको हम समीकरण तीन मान लेंगे। कैसे किए एक बार फिर समझते हैं। सबसे पहले रूट फाइव था उसको ले लिए पी बाई क्यू के दोनों तरफ वर्ग किए, वर्ग करने के बाद पी स्क्वायर बराबर फाइव क्यू स्क्वायर, समीकरण एक माने पी स्क्वायर पाँच से विभाजित है, यहाँ पे पी भी पाँच से विभाज्य होगा। उसके बाद माना कि पी बराबर फाइव एम, उसके बाद दोनों तरफ वर्ग कर दिए तो पी स्क्वायर बराबर इतना इतना इतना, उसके बाद क्यू स्क्वायर बराबर फाइव एम स्क्वायर, इसको समीकरण तीन, और उसके बाद यहाँ पे आपको समीकरण दो भी दिखा देते हैं, इसको आप समीकरण दो भी कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आपने माना है। अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पर, तो इस तरह से तो हो ही चुका है कि क्यू स्क्वायर बराबर फाइव एम स्क्वायर, जब यहाँ पर लिखे क्यू स्क्वायर बराबर फाइव एम स्क्वायर समीकरण तीन, तो हमें करना क्या है, इसमें लिखेंगे क्यू स्क्वायर, यहाँ पे क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित, क्यू स्क्वायर पाँच से विभाज्य, यहाँ पर जो लिखिए क्यू स्क्वायर पाँच से विभाज्य होगा, क्यू स्क्वायर पाँच से विभाज्य है, चूँकि क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित है इसलिए क्यू भी, क्यू भी पाँच से विभाजित होगा, विभाजित होगा।
इस तरह से। हमें करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक, यहाँ पे समीकरण, समीकरण दो तथा समीकरण तीन, समीकरण दो तथा समीकरण तीन से यह पता चलता है, यह पता चलता है कि पाँच दोनों, पाँच दोनों संख्याओं, पाँच जो है वो दोनों संख्याओं ए तथा बी का गुणनखंड है, दोनों संख्याओं ए तथा बी का गुणनखंड, गुणनखंड है, परंतु, परंतु हमारी धारणा का विरोध करता है, परंतु हमारी धारणा का विरोध करता है। यहाँ पे लिखेंगे P और Q भाज्य है, P और Q भाज्य है। तब लिखेंगे अतः रूट फाइव जो है वह एक अपरिमेय संख्या, रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। तो अब हम क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करने वाले हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है यहाँ पे सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट फाइव एक परि-, अपरिमेय संख्या है, इसको कह रहा है प्रूव करने के लिए। तो क्वेश्चन सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन, प्रश्नावली 1.3 का दूसरा नंबर क्वेश्चन। इसमें आपको दिया है, कह रहा है यहाँ पे थ्री प्लस दो रूट फाइव, इसको आपको प्रूव करना है। तो हमें लिखना क्या है यहाँ पे, सबसे पहले लिखेंगे माना कि, माना कि तीन प्लस दो रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। इस तरह से सबसे पहले लिख मान लेंगे परिमेय संख्या है, जहां p और q पूर्णांक है, जहां p और q पूर्णांक है, पूर्णांक है तथा q इक्वल नोट जीरो हो, तथा q इक्वल नोट जीरो हो, इस तरह से। तब यहाँ पे लिखेंगे तीन प्लस दो रूट फाइव बराबर p बाय क्यू, इस तरह से। हमको करना क्या है यहाँ पे, तीन प्लस रूट दो ये तो लिख दिए, ये जो है दो रूट फाइव जैसे को तैसे रहने देते हैं, पी बाय क्यू यहाँ पर भी पी बाय क्यू इस तरह से लिख दिए। ये तीन जो है यहाँ पे प्लस में है तीन, अब बराबर किस तरफ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा तीन। उसके बाद यहाँ पे रूट फाइव बराबर हो जाएगा आ, ये जो पाँच आप देख रहे हैं यहाँ पे पाँच के बगल में जो दो है ये गुना में है और बराबर को उस तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा। लिखेंगे p by q minus three upon दो, ये हो गया भाग में। अब यहाँ पे होगा क्या, इसको हम मान लेंगे समीकरण एक, समीकरण एक। अब हम जानते हैं यहाँ पे p और q जो है वो पूर्णांक है, इसलिए यहाँ लिखेंगे p और q पूर्णांक है, p और q पूर्णांक है, तो यहाँ पे लिखेंगे p अपॉन q माइनस में हो जाएगा थ्री अपॉन दो। ये जो है यह एक परिमेय संख्या है, इसे लिखेंगे एक परिमेय संख्या है। इसको हम मान लेंगे समीकरण दो, इसको क्या मानेंगे समीकरण दो। अब हमको यहाँ पे पता चल रहा है समीकरण एक तथा समीकरण दो से, हम यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक, एक तथा समीकरण दो से, समीकरण दो से यह पता चलता है, यह पता चलता है कि, कि समीकरण दो जो है, समीकरण दो परिमेय संख्या, परिमेय संख्या तथा समीकरण एक जो है, समीकरण एक का बायां भाग, बायां भाग, बायां भाग अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। अतः यह हमारे कथन का अंतः विरोध करता है, यह हमारे कथन का विरोध करता है। रूट थ्री प्लस दो रूट फाइव जो है एक अपरिमेय संख्या है। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय है, वन अपॉन रूट टू और यहाँ पे सात root five, six plus root two, इन सबको प्रूव करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे तीन का एक में एक बट्टे रूट टू, तो इसको सिंपली हमको करना क्या है, इसको हम मान लेंगे माना माना कि वन अपॉन रूट टू जो है एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। इस तरह से हम इसको मान लेंगे कि यह एक परिमेय संख्या है। उसके बाद हमको लिखना क्या है यहाँ पे वन अपॉन रूट टू बराबर लिखेंगे पी बाय क्यू। जब यहाँ पर हम पी बाय क्यू लिखें तो उसके बाद हमको करना क्या है, इस पी बाय क्यू को इस तरफ ले आते हैं, पी बाय क्यू बराबर लिख लेते हैं वन अपॉन रूट टू, इस तरह से लिख लिए। तो यहाँ पर लिखेंगे पी बाय क्यू बराबर, इसका सबसे पहले हम हर परिमेयकरण करते हैं। हर परिमेयकरण करने के लिए ये जो नीचे में जो रूट टू है इसी को ऊपर नीचे हम गुना कर देंगे इस तरह से, तो ये हो जाएगा पी बाय क्यू बराबर, इसको इसको अगर गुना करेंगे तो ये हो जाएगा रूट टू, अब बटे में हो जाएगा, जब रूट टू गुना रूट टू करेंगे तो केवल टू बच जाएगा। उसके बाद हमको यहाँ पे करना क्या है, इसको हम मान लेंगे समीकरण एक। ये जो यहाँ पर अगर देख रहे हैं इसको अगर हम कोना कोनी गुना करते हैं, इसको इसको इस तरह से गुना और इसको इसको इस तरह से गुना करेंगे तो कोना कोनी गुना में यहाँ पे हम इसको जो है जब हम इसको और इसको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा रूट टू क्यू, इसको और इसको गुना किए तो ये हो गया रूट टू क्यू बराबर टू पी, इस तरह से रूट टू बराबर हो जाएगा यहाँ पे। तो इसको लिख सकते हैं यहाँ पे हम रूट टू बराबर टू पी बटे में हो जाएगा क्यू, काहे कि ये जो यहाँ पे गुणा में है और इस तरफ आएगा तो भाग में, इसको हम कहेंगे समीकरण दो। एक बार फिर समझाते हैं, यहाँ पे पी बाई क्यू था और यहाँ पे इतना है, इसको और इसको गुना किए तो ये हो गया रूट टू क्यू, उसके बाद इसको और इसको गुना किए तो ये हो गया टू पी, उसके बाद यहाँ पे क्यू को हम उस तरफ भेज दिए, यहाँ पे रूट टू को रख लिए और क्यू को उस तरफ भेजे, बराबर के उस तरफ गया तो ये भाग में आ गया। अब हमें लिखना क्या है यहाँ पे, चूँकि चूँकि पी और क्यू पूर्णांक है, चूँकि पी और क्यू जो है वो यहाँ पे पूर्णांक है। उसके बाद हमें करना क्या है, यहाँ पे लिखेंगे पी वाई, यहाँ पे लिखेंगे ये जो आया है टू पी अपॉन में क्यू, ये जो है यह एक परिमेय संख्या है। अब हमको करना क्या है, इस यहाँ पे लिखेंगे इसलिए, इसलिए समीकरण एक तथा समीकरण दो से रूट टू एक, रूट टू एक परिमेय संख्या है, परंतु रूट टू एक परिमेय संख्या है, परंतु रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय अपरिमेय संख्या है। यहाँ पर हम लिखेंगे वन अपॉन रूट टू बराबर वन अपॉन रूट टू अपरिमेय संख्या है। अब हम क्वेश्चन नंबर दो जो है सात रूट फाइव इसको सॉल्व करने वाले हैं, शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है यहाँ पे सात रूट फाइव, इस तरह से क्वेश्चन नंबर दो है सात रूट फाइव। तो इसको हमको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे हम मानेंगे, माना कि माना कि सात रूट फाइव जो है एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। इसको हम इस तरह से पहले मान लेंगे कि माना कि सात रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। उसके बाद लिखेंगे यहाँ पे सात रूट फाइव बराबर पी बाय क्यू, इस तरह से। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जब सात रूट फाइव बराबर पी बाई क्यू मान लिए तो फाइव को हम यहाँ पे रख लेते हैं, तो ये हो जाएगा पी बाई क्यू, ये जो सात था यहाँ पे गुना में तो इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, तो इसको लिखेंगे सेवन क्यू, तो इसको लिखेंगे समीकरण एक, ये हो गया समीकरण एक। अब हमें करना क्या है, आप लिखेंगे चूंकि चूंकि P और Q पूर्णांक है, चूंकि P और Q जो है वो है पूर्णांक, पूर्णांक है, यहाँ पर तब लिखेंगे इसलिए P upon seven Q, P upon जो है सेवन क्यू यह एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। इसको हम मान लेंगे समीकरण दो, इसको हम मानेंगे समीकरण दो, इस तरह से समीकरण दो। अब हमको करना क्या है, आप लिखेंगे इसलिए, इसलिए समीकरण एक तथा, इसलिए समीकरण एक तथा समीकरण दो, समीकरण एक तथा समीकरण दो से रूट फाइव जो है, रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, परंतु रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। इससे यह पता चलता है, इससे यह पता चलता है कि हमारी धारणा जो है वो गलत है, हमारी धारणा गलत गलत है। यहाँ आप लिखेंगे चूँकि सात रूट फाइव जो है एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है। यही हो गया इसका आंसर, इसको हम प्रूव कर चुके हैं। अब क्वेश्चन नंबर अंतिम और आखिरी जो क्वेश्चन है वो आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं, उसको हम सिर्फ समझा देते हैं कैसे सॉल्व करना है। जैसा कि आप यहाँ पे क्वेश्चन देख ही रहे होंगे, तीन प्लस दो रूट फाइव, वैसे ही सेम टू सेम क्वेश्चन है सिक्स प्लस रूट टू। अगर आप चाहते हैं कि इसे हम सॉल्व कर दें तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि क्वेश्चन नंबर प्रश्नावली 1.3 का क्वेश्चन नंबर 3 को भी सॉल्व करें, तो उसको भी हम सॉल्व कर देंगे। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर यह वीडियो आपको समझ में आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।